अच्छा, समाज में एक चीज़ और भी इस चीज़ से रिलेटेड पाई जाती है, आपने ज़िक्र किया कि लोग बारहा ये बात बोलते हैं कि आपके शौहर ने दूसरी शादी कर ली, आप में कमी क्या थी?
हुँ।
बार-बार लोग इसी बात को मतलब एहसास दिलाते रहते हैं कि पहली बीवी में कमी क्या थी जिसकी वज़ह से उन्होंने ऐसा कुछ कर लिया?
भाई आम तौर पे तो तजुर्बा ये है कि पहली बीवी जिनकी बहुत अच्छी होती है वही दूसरी कर पाते हैं। जिनकी बीवियाँ एकदम चुड़ैल टाइप होती है ना, जान खा लेने वाली, वो दूसरी नहीं कर पाते हैं।
सच्चाई यही है। जी।
आम तजुर्बा यही है कि जो पहली बीवी जो सीधी-सादी पा जाते हैं, शरीफ सीधी-सादी और उनको पता है कि ये कोई मसला नहीं खड़ा करेगी, वही हिम्मत कर पाते हैं दूसरी शादी करने की। तो उसके अंदर कमी नहीं होती, वो अपने शौहर से मोहब्बत करने वाली होती है, उसको पता है कि ये अपनी मोहब्बत में मुझे छोड़ कर के नहीं जाएगी, ये रहेगी यहाँ पर मेरे साथ में। उसको इतना कॉन्फिडेंस होता है शौहर को अपनी पहली बीवी की मोहब्बत पे कि ये मेरे मुझको टेंशन नहीं देगी, तो वो उसको पता होता है तो वो दूसरी कर लेता है। बाकी शरीयत ने ये थोड़ी कहा है कि पहली बीवी में प्रॉब्लम हो तो दूसरी कर लो। शरीयत ने कहा फनकिहू मा ताबा लकुम मिनन निसा, जो औरतें पसंद हैं उनसे शादी करो। ये नहीं कहा कि पहली नापसंद है तो दूसरी करो। फरमाया जो औरतें पसंद है उनसे करो, दो करो, तीन करो, चार करो, खौफ है कि अगर अदल नहीं कर सकोगे तो एक करो। और बाकी हम ये सिर्फ बीवी के बारे में ही क्यों बोलते हैं भाई, दुनिया की और भी तो नेमतें हैं ना। आदमी के पास एक गाड़ी होती है, गाड़ी और खरीद लेता है, तो कोई नहीं पूछता कि गाड़ी तो थी ना, एक और क्यों खरीद ली। उसके पास कपड़े होते हैं अच्छे और और खरीद रहा होता है, तो कोई ये नहीं पूछता कि कपड़े तो थे इतने और क्या जरूरत थी खरीदने की। एक अच्छा खासा घर होता है, एक और फ्लैट खरीद लेता है, बंगला होता है, एक और बंगला बनवा लेता है, मोबाइल होता है, एक और मोबाइल ले लेता है। सारी नेमतें हम चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा हो। सबसे बड़ी जो नेमत है बीवी की नेमत, उसके बारे में हम सोचते हैं एक ही पे इक्तफा करें। भाई अल्लाह ताला ने सबसे बड़ी नेमत बीवी को बनाया है। फरमाया कि दुनिया सारी की सारी फायदा उठाने की चीज है और सबसे बेहतरीन मता बीवी है। तो इस नेमत के बारे में तो आदमी कोशिश करना चाहिए कि जैसे सारी नेमतें ज्यादा हों, बीवियां भी ज्यादा हों। तो ये, ये जो काफिराना एक मिजाज है, ये काफिरों के तरह सवाल है कि ये पहली में क्या खराबी तो दूसरी कर ली। भाई पहली में अच्छाई थी, वो राजी हो गई, उसके बारे में पता था कि वो मसला नहीं करेगी तो आदमी दूसरी करता है। पहली बीवियां बहुत अच्छी होती हैं, मैं अपने तजर्बे और मुशाहिदे की बात बता रहा हूँ, जितनी भी मैंने दूसरी शादियां देखी हैं तो मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूँ कि पहली बीवियां जिनकी बहुत सीधी सादी होती हैं, शरीफ होती हैं, शौहर से मोहब्बत करने वाली होती हैं, उनको पता होता है अपने शौहरों को, शौहरों को पता होता है कि बीवी मेरी मसला नहीं खड़ा करेगी, तभी वो दूसरी की जरूरत कर पाते हैं। बाकी जी जिनकी बीवियां चंडाल होती हैं वो नहीं कर पाते हैं दूसरी शादी, उनको पता है कि ये मेरा जीना हराम कर देगी। और औरतों की गैरत का मामला ये भी है ना कि भाई गैरत है तो हलाल हराम दोनों पे गैरत होना चाहिए। हमारे माशरे में हलाल ही पर गैरत है, हराम पे गैरत नहीं। यानी आदमी हराम ताल्लुकात कायम करता है तो लोग हाँ हाँ
अच्छा शेख अभी जस्ट ही एक कॉल आया शेख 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 एक लफ्ज़ में कि अ, अभी एक कॉल आया तो उनका कहना हुआ कि मेरा शौहर दिन भर कहीं जाकर के दसियों औरतों के साथ में रहे, टाइम पास करे, मुझे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन मेरे घर में नहीं लाना चाहिए।
जी जी हम्म हाँ हाँ, तो ये ये गैरत है, ये गैरत नहीं है, ये गैरत नहीं तो मफाद परस्ती है ना भाई।
बीवी बना कर के नहीं लाए। ये ये गैरत दिखी है। जी।
अगर आपको आपके शौहर से मोहब्बत है तो आप चाहेंगे कि वो जहन्नम में चला जाए, यानी आपका शौहर ज़िना करके जहन्नम में जाए उससे आप राजी है, पर आप ये सोचती हैं कि अगर शादी कर लिया तो मेरी जिंदगी जहन्नम बन जाएगी।
जी। जी।
हाँ, तो ये तो आपके शौहर से मोहब्बत नहीं है। ये ऐसी औरतें जो हराम पर राजी हो जाती हैं, हलाल की मुखालफत करती हैं, वो असल में अपने शौहर से मोहब्बत नहीं करती हैं, खुद गरज होती हैं, मफाद परस्त होती हैं। अच्छी औरत को तो ये बोलना चाहिए हलाल करो, चार कर लो, हराम मत करो। अच्छी औरत वो है, मोहब्बत करने वाली शौहर से वो है।